इसे इंट्रोज नहीं करता लेकिन मैं इस समय सेक्ड़ो फीट नीचे गुफा में उतर रहा हूँ जो प्रिधवी में 5 किलो मीटर से ज्यादा गहरी है जाहे हमें ये बसंद हो या ना हो जैसे ही मैं और मेरे दोस्त जमीन को छुएंगे हम यहां भसे रहेंगे अगले साथ दिनों तक मैंने शायद कभी कुछ इतना खतरनाक नहीं किया होगा सबसे पहली चीज हमें बहां से दूर जाना होगा जहां से हम नीचे आये थे क्यों? अगर तूफान आया तो ये जगह बार की चपेट में आ सकती है समुत्र की तरह भर सकती है और हमें डुबो भी सकती है इसलिए हम बेस कैम्प गुफा में आगे लगाने वाले हैं यहां की दुनिया तो अलग है दोस्ट इस गुफा की एंट्रेंस भले ही सुन्दर है लेकिन दिखावट पर नहीं जाना चाहिए हम सब यह जानते नहीं थे लेकिन अगले साथ दिन हमारी जिंदगी का सबसे मुश्कल समय होने वाला था यह बहुत पुरा आइडिया था ठीक है कुछ घंटों में अंधेरा हो जाएगा और अगर हमारे पास कैम्प नहीं होगा तो बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो जाएगी मैं पता भी है कि तुम कहा जा रहे हो हम के लिए फ्लैट जमीन ढून रहे हैं इन में हर बैक का वजन 36 किलो है और जैसा कि आप फुटेज में देख सकते हैं हमने लगभग चार घंटे पिताए इसे पार करना बहुत मुश्किल है हम यह सब हमारे बेस कैम्प तक ले जा रहे हैं ठीक है हमने यहां कुछ लाइटे जला रखी है हमारे सप्लाइज वाइन के लिए सही होगी और हमारे सवाइवल गाइड जोल की मदद से हमने बिस्तर लटका दिये यह पतली सी रसी मेरे बिस्तर को संभालेगी रात का खाना खाया और जोरदार ठंट के लिए तयार हो गये सच कहूं तो मैंने जितना सोचा था यह बिस्तर उससे कहीं ज्यादा यह गुफा 2.5 किलोमेटर गहरी है और हम अभी इसके एंट्रेंस पर ही कैम्पिंग कर रहे हैं कल हमें काफी कुछ एक्स्टोर करना है तुम लोगों की मीन कैसी रही बुरी तरह मैं नहीं सोया बहुत ही उल्जन भरा महाल है गुफा की उपर से लगातार पानी टपक रहा ह हमने अपने ऊपर एक टार्प डाला लेकिन फिर भी पानी हमारे बिस्तरों में आ रहा है मैं एक आइडिया दू चलो अपनी कैम को और बहतर बनाते हैं हमें इन टाप्स को जोड़ देना चाहिए ताकि यहां सोते वक्त हम सूखे रहे बहुत अच्छा एडिया है मैं अब यहां सब कुछ एक जैसा दिखता है और गुफा में हमें ट्रैक करना शायद काफी जब तक बॉइज एक्स्प्वोर कर रहे हैं मुझे और शॉन को कैंप पर काम करना पड़ रहा है यहां यह स्लीपिंग बैक क्यों पड़ा है इसमें टॉइलेट जैसी पदबू आ रही थी यह लेसन नंबर वान किराए के स्लीपिंग बैक्स मत लेना हमने स्लीपिंग बैक हम यह स्लीपिंग बैक्स खरीदे क्यों नहीं हम टाप्स को जोड़कर एक बड़ा टाप बना रहे हैं मेरी जिंदेगी अब बस इस रसी के सहारे है और इस बीच मैक और काल अब भी गड़े में थे और आखिरकार वो कुछ समय बाद नीचे पहुँच गए हमें इस वक्त क कितना खदरनाक है बस गिर मत जाना वरना मैं नहीं निकालाउंगा ओ ओके हाला कि उन्हें वापस आजाना चाहिए था काल और मैक ये देखना चाहते थी कि वो कितनी गहराई तक जा सकते हैं प्रो यह सच में पागल पन है तुमें लगता है तुम यह नदी पार कर पाओग लेकिन इन दोनों को नहीं पता था कि ये नदी पूरे गुफा में फैली हुई है जिसका मतलब है कि हमें इसमें कुछ समय बिताना पड़ेगा लो आगए कैदों की खाना बन चुका है हाँ बन चुका है सही कहा एक नया घर है ना लेट्स गो अब हमाने पास एक छट है क्य लोग ने कमाल कर दिया और हमने फार पिट को इस चोटी सी गुफा में रखा है तो क्या कहते हो गरम है काफी कोजी है ये चट्टाने यहां गर्मी को कैद करती है और उपर से आने बाले टॉयलेट को ब्लॉक कर दी है तो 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 फिर मैं उसे क्या को पता नहीं शायद बार पत्थर है उपर देखो उपर बादल नहीं पत्थर है ये बारिश नहीं है प्त्थर का टॉयलेट दढ़ देगा नहीं कहा दाना और एक सूखी रात की मींद के बाद हमने जोल हमारे स्वाइवल Эक्सपरट को मदद के लिए बुलाया ता कि हम गुफा के अंद तक बहुच लो दो पितनी गहराई तक पोहुच सकते हैं यहां चोगे हैं बहुत कम हैं और कभी कभी आप एक बड़े से चेंबर में होते हो इतना बड़ा कि हम इसे देखने के लिए यह चरना पड़ा ओइख पा रहा हूं, मजा आगया, यह कितनी चमखदार है, देखो तो यह कितना शांदार है, रोशनी इतनी तेज है की मैं देख भी नहीं सकते, तो अंधा हो रहा हूं, ओ नहीं, सोचने पर लग रहा है, कि शैद हमने इसका सबसे अच्छा इस्तमाल नहीं किया, रास्ता द अब तक सब जिन्दा है ठीक है दोस्तों तो यहां से चीज़े दिल जस्त हो जाती है क्या ये क्या है तो अब से वेट सूट पहनने होंगे हम सब तैरने वाले हैं कल मैक और काल इसके बारे में मजाग कर रहे थे लेकिन इस गुफा के एडवेंचर का बाकी हिस्सा एक जमा देने वाली नदी में होता है वेक्सूख ही एक तरीका है जिससे हाइपो थर्मिया से बचा जा सकता है गुफा के अंद तक पहुचने के लिए हमें इस नदी में कूटना होगा और पथरों के बीच से होकर तेजी से भैती नदी को पार करना होगा और साउधानी से इनके बीच से गुजरना होगा धीरे धीरे चलो इससे तुम्हारे पहर पीछे जाएंगे जीख है मैं नदी में जा रहा हूँ ध्यान से लेफ साइड की दिवारों को फॉलो करो यह बहुत ठंडा है तुम कर लोगे जीमी जीमी मैं चाहता हूँ कि तुम पानी से बाहर निकले इसको करना पागल पन है यह कितना ठंडा है क्योंकि जब आप पूरी तरह से ठंडे पानी में डूबे होते हो तो पथरों को पकड़ना बेहद मुश्किल हो जाता है मैं यह तो पागल पन था मैं चलो मुझे ठर लग रहा है तुम कर सकते हो चाहरी रखो देखो यह कितना मुश्किल है हाला कि यह बड़ा मुश्किल था पर आगया आने वाली मुश्किलों के सामने यह कुछ नहीं हमने कर दिया हम 10% काम पूरा कर चुके हैं जिसका मतलब है कि यह बस एडवेंचर की शुरबात है और रंद तक पहुचने के लिए अभी दो किलो मीटर पाकी है जैसा कि तुम देख सकते हो इस गुफा में 24 घंटे बारिश होती रहती है इसलिए मैं हमारे लिए एक आराम दायक जगा बना रहा हूं ताकि हम सुके रहे हमें जल्दी चलना चाहिए क्योंकि अब हमारे शरीर गिले हो चुके है इसलिए तापान थेजी से गिरने वाला है सबसे बुरी बात यह है कि हम जितना इस तरफ आगे बढ़ रहे हैं हमें उतना ही वापस अपने क्यान तक जाना होगा हमारा अगला अबस्टिकल पानी से बाहर हो सकता है पर इसका मतलब यह नहीं कि वो आसान होगा और यह यह मकडी का जाल है पर यहां मकडी है ही नहीं इसका मतलब वो हमपर हो सकती है तुमारे उपर उपर है मुझे इन से नफलत है ये गुफा एक Mr.Beast वीडियो की तरहा है जितना आगे बढ़ते हो उतना मुश्किल होता है सच के हूँ तो अगर हमारे पास जोल नहीं होता तो मैं जिन्दा नहीं होता और तीन घंटे बाद जोल के पास हमारे लिए बुरी ख़बर थी पानी बहुत उचा है और हमने बहुत समय बरबाद किया है हमें आज के लिए वापस लॉटना होगा और कैम्प में जाना होगा मैं अस एहमत हूँ तुम सेफटी एक्सपर्ट से अस एहमत नहीं हो सकते फिर भी मैं अस एहमत हूँ जो भी हो हमें इनकी बात माननी होगी हमने फिल्म बनाने और फ्लेर के साथ खेलने में बहुत समय बरबाद कर दिया इस हब तक कि हमें अभी रिस्टार्ट करना होगा और इस मिशन को कल फिर से शुरू करना होगा शान हम वापस आगए जब हम नहीं थे तब तुमने क्या किया उमीद है कि आप कोई गिला नहीं होगा मुझे नहीं पता था तुमने लाइट्स पैक की अफसोस है कि आज हम सिर्फ 20% गुफा ही पार कर पाए लेकिन भरोसा रखना कि हम किसी ना किसी तरह आखिर तक जरूर पहुचेंगे हम चौथे दिन आराम कर सकते हैं और फिर पाचवे दिन गुफा के अंध तक जाने की कोशिश करेंगे और देखेंगे वहां क्या है हमारी तीसरी और बुरी रात के बाद अगली सुभा हमारे दिमाग में बस एक ही चीज थी एक गर्म शावर मिल जाए तो अभी मेरी चान बढ़ सकती है हाँ शावर लेना सच में शांदार होगा मैंने शावर नहीं लिया है तीन चार दिनों से जैसा कि आप सोच सकते हैं गुफा के अंदर नहाना आसान नहीं है नदी के तल तक सुरक्षत पहुचने के लिए हमें उस जगह तक हाइक करना पड़ा जहां से हमने शुरू किया था मुझे अपना दिमाग फील हो रहा है मैंने कभी ऐसा फील नहीं किया जब तुमारे पास ड्रोन हो तो हैर ड्रायर की क्या ज़रूरत और सूखने के बाद हम अपने आगे की प्लानिंग के लिए जोल के साथ बैठे ये क्या है जोल ये गुफा का मैप है विशली बार हमें तेज बहाव की वज़े से रुखना पड़ा था लेकिन बारिश धीमी हो गई है इसलिए हमें कल गुफा के अन तक पहुशने का मौका मिल सकता है इसमें बहुत मजा आने वाला है पहले हमें कल की तरह कुछ उसी बहाव को पार करना होगा बड़े चट्टानों से कूटना होगा और खुड़तरी पत्थरों से बचना होगा और अगर हम सब कुछ पार कर पाए तो फाइनली हम खुब सुरत ग्लो वांब चिंबर तक मुश पाएंगे हमें मत बताना की वो कैसा दिखता है वो हमारा सप्राइज होगा तो मैं लगता है हम ये कर पाएंगे कल की अची तरह से प्लानिंग करने के बाद हमने आराम किया और अपनी एनरजी वापस पाने के लिए फीस्टिबल स्मोर्स बनाएं सब लोग चीर्स ओ जोल अपना पहला फीस्टिबल स्मोर्स खाने वाला है ये अच्छा है तुम्हें अच्छा लगा? अच्छा लगा और अपने सवाइवल के चांसिस को बढ़ाने के लिए हम जोल के साथ एक और सवाइवल एक्सपर्ट को भी लाए दीसरे दिन हमें यहीं पर रुपना पड़ा था अब हम कैसा कर रहे हैं? हम बहुत बैतर कर रहे हैं हमारे पीछे पूरी तरह से अंधेरा है हम कहां जाए यह जगे नेरो होती जा रही है धारा भी तेज है तो हम दिवारों का सहरा लेकर चड़ने की कोशिश करेंगे तो चलो शुरू करते हैं पहली चटान पर तू दो कोने के आसपास भी कुछ अच्छी चटान है जिनका सहरा ले सकते हो यहां कितना अंधेरा है अग कोई बेश नहीं है बेरे पैर जमीन से बहुत उपर है क्योंकि हम जमीन तक नहीं पहुच पा रहे इसका मतलब यह है कि अगर हमने अभी जाने दिया तो हम सीधे पानी के धार में बह जाएंगे जोल अब हम क्या करें अपना हाथ यहां पर फसाओ पकड़ अच्छी मिलेगी अगे मुझे नहीं पता मैं कहां जा रहा हूं जोई यह पानी मुझे पहा ले जाएगा मैं यह कैसे करूँ तुम्हें खुद वो वहाँ पर लाना होगा और फिर यह बहुत असान हो जाएगा मैं अंदर जाओ हाँ बोल में यह आज तक का सबसे खतरनाक चैलेंज होगा हम गुफा के पहले से कहीं ज्यादा गहराई में हैं और अब हम हमारे पहले आपस्टिकल के करीब पहुचने वाले हैं असल में पानी बार बार घूम रहा है अगर तुम इसमें गिरते हो तो यह तुम्हें नीचे ले जाएगा और वहीं रोकेगा अगर हम गिर गए तो मर जाएंगे हाँ तो मौत का खत्रा है मैंने कभी भी नहीं सोचा था कि हमें ये सब करना पड़ेगा बहुत अच्छे अब मैं अपना पैर यहार रखू तो मुष्किल से इंसान जितना ताकतवर हूँ हमारी खुश किसमती है कि इस एटवेंचर को काल लीट नहीं कर रहा बल्कि हमारे पास जोल है जो अवेंजर्स से कम नहीं और ये साबित करने के लिए कि वो कितना बड़ा एक्सपर्ट है उसने हम पर फ्लेक्स करने के लिए एक चटान से कूट कर दिखाया ओ माइ गॉड तुम पागल हो कौन है जो थोड़ा पागल है कोई तो है जो करना चाहता होगा मैं पागल हूँ ये मत कहना कि तुम्हें भी ये करना है क्या बोल रहे हो मैं अभी कर रहा हूँ दोस्त चलो जो गुड लख मैक जिमी ने मुझसे अब तक जो भी करवाया उसके सामने ये कुछ भी नहीं है त्री तू वान क्या तुम ये करोगे नहीं आगे बढ़ते हैं वरना हम आखिर तक नहीं पहुचेंगे हमेशा हम पानी के भाव के उल्टा ही क्यो जाते हैं मैं शायद इसमें बहर जाओं मुझे शायद हर ही मानने नी चाहिए पानी के नीचे नुकीले पत्थर है तुम ने देख नहीं सकते तो संभल कर चलना ओ माइगाड पानी और गहरा हो रहा है मैं नहीं कर सकता मुझे पैर किसी चीज़ पर अखने होंगे और अगर लुकीले पत्थर काफी नहीं थे तो हमारे हर कदम के साथ ब्रो, मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा, यह डरावना है यह गुफा और भी अंधेरी, टाइट और खतरनाक हो गई जिससे हमने सोचना शुरू कर दिया कि क्या हम सच में फिनिश लाइन तक पहुच पाएंगे मैं बस, मैं धर्किया हूँ यह गुफा आप और भी मुश्किल होने वाला है और मुझे आप सबको कुछ दिखाना है जोल मुझे तुमारा बैग देना थैंक यू, पता है तुमारे बैग में अब तक क्या था? नहीं, मुझे इसके बारे में नहीं बता ब्रैंड न्यू, Mr. Beast Lab Swarm मैं इमानदारी से कहूंगा जैसा कि आप देख सकते हैं जो मैंने पिछले 5 घंटों में जहेला है मैं इस वक्त इसके बारे में कुछ बताने की हालत में नहीं हूँ तो एक महीने बाद जब हमने ये शूट किया तब मैंने पूरा गुफा का सेट बनाया अपना फ्यूचर जिमी का नेम टैक पहना और फिर कहा हेई मैं फ्यूचर जिमी और मैं आपको हमारे नए टॉइस के बारे में बताऊंगा Mr. Beast Lab Swarm ये collectible toys है जिसमें 110 से ज्यादा यूनीक characters है जिन्हें आप collect कर सकते हैं और कूल बात है कि पता करने के लिए कि आपको कौन सा character मिला है आप इस ट्यूब में पानी डालते हो इसे हिलाते हो और Swarm आपकी आखों के सामने आ जाते हैं और प्रड़क्ट का डेमो दिखाने के लिए हमने इस Swarm ट्यूब का एक बड़ा version भी बनाया है इस ट्यूब को पानी से भर दिया आपको इतना पानी नहीं चाहिए होगा क्योंकि ये एक बड़ा ट्यूब है ठीक है अब ये पानी से भर गया है तो Mac इस ट्यूब को shake करेगा मुझे लगता है इतना काफी होगा ना मुझे लगता है इतना काफी है फिर आप पानी को बाहर निकालोगे जोल ये तुम करो और फिर पानी से निकलेंगे वो दो Swarm जो आपको मिले हैं ये सबसे रेर वाला है Hyper Pro मैंने ये सिर्फ हजार बनाए है जोल ये तुम रख सकते हो और ये तुम्हारा है वाल को क्या मिलेगा मेरे पास सिर्फ दो हैं सिर्फ Swarm ली नहीं हमने ये Action Figure Panthers भी बनाए हैं जो इन Brief Cases में आते हैं और एक Mutator जो Swarm की तरह ही खरीदने पर बहुत ही शांदार तरीके से रिवील होता है ये मुझे का मिलेंगे काफी अच्छा सवाल है Mr.Beast के Lab Toys अब दुनिया भर में हर जगह अवेलेबल हैं जहां से आप खिलोने खरीदे हैं ये रिलीज हो चुके हैं अभी खरीदिये और गुफा में और भी कठिन सफर के बाद हम आखिरकार Glow Worm Chamber तक पहुच ही गए या हमारी महनत बेस ना हो तो ठीक है टीम Glow Worm Chamber में आपका स्वागत है या बात है ये कमाल का है दुस्तों ये धर्दी ऐसा बिल्कुल नहीं लग रहा है जो रोशनी आप यहां देख रहे हैं वो असल में छोटे छोटे बायो लुमिनेसिंट Glow Worms से बनती है ये तो Milky Way गैलक्सी जैसा लग रहा है वाउ इस पल ने और इस व्यूने सच में हमारे ट्रेक को सैटिस्फाइंग बना दिया है Glow Worms तक पहुचना वागई ट्रिप के लायक था लेकिन हमारा सफर अभी खत्म नहीं हुआ था क्योंकि हमें एक बेस क्याम तक वापस जाना था देख छे शुरू होने वाला है वो लोग वापस नहीं आये और मैं ठक गया हूँ मुझे नियलगता मैं सो पाऊंगा मैं परिशान हूँ क्योंकि काफी देर हो गई वापसी का सफर बहुत आसान है क्योंकि हम बस धारा के साथ भेह रहे हैं क्योंकि आप पहले ही सफर देख चुके हैं हम वापसी का सफर जल्दी कुड़ा करेंगे यह बहुत ही रोमान्चक दिन था मैं आप सबसे कल मिलता हूँ या फिर शाद आज ही आज छटा दिन है हो सकता है मुझे नहीं पता इतनी लंबी और ठका देने वाली ट्रिप के बाद भी मैं कुछ भी कर लूँ लेकिन मुझे सोने में बहुत प्रॉबलम हो रही थी मैंने साथ दिन एकांत में बिताए, साथ दिन जिन्दा दफन होकर बिताए और साथ दिन एक राफ्ट पर और सच कहूं तो मुझे लगता है यह उन सबसे ज्यादा मुश्किल है तुम हमेशा गीले और ठंडे रहते हो, मेरा शरीर बार बार इन कठोर पत्थरों से टक्रा रहा है और दर्द हो रहा है 90% समय यह गुफा बैस खतरनाक ही होती है, लेकिन सच कहूं तो जिमी, यो, काल, मुझे देख सकते हो यह दुनिया की सबसे तेज स्टॉच है तो वेल जैसी आवाजे निकालें यह गीली, धंडी, पत्थरों से भरी हुई मुश्किल गुफा हमारी जिन्दगी का सबसे खूबसूरत सफर बन जाता है हम तब तक नहीं जा सकते, जब तक सब कुछ साफ नहीं हो जाता और सब कुछ से मेरा मतलब है सब कुछ चलो यहां से निकलते हैं और गुफा के शुरुवात में वापस पहुचने के बाद बहार की दुनिया कितनी अच्छी लग रही है हमारे पास जोल के लिए एक और सप्राइज था जाने से पहले, जोल, तुम्हें थैंक यू कहने के लिए हम तुम्हें पचास हजार न्यूजिलेंड डॉलर्स दे रहे हैं तो ये हर इंसान के लिए दस हजार है जन्हें तुम्हें जिन्दा रखा जलो चलते हैं अब ये सब निटा लिया है तो चलते हैं साथ लंबे दिनों के बाद